हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। सीरीज के पिछले लेसन में हमने learning के बेसिक इंट्रोडक्शन के बारे में गौरव सर से जाना। बेसिक इंट्रोडक्शन के बाद हम जानेंगे कि क्या-क्या चीज़ें learning व न्यू स्किल सीखने में सहायता या हेल्प करती है। सबसे पहली चीज़ है Resources। Resources का होना या ना होना हमारी learning या सीखने की स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकता है। दूसरा फैक्टर है Intellectual फैक्टर। इसमें mental level, IQ level, EQ level या एसक्यू लेवल आता है। कहते हैं कि एक बच्चे की सीखने की क्षमता ज़्यादा होती है, जिससे वह कोई भी चीज़ जल्दी व आसानी से सीख जाता है। तीसरा फैक्टर है Physical फैक्टर। कुछ-कुछ एक्टिविटीज़ जैसे स्पोर्ट्स में ही height, age, weight, strength, flexibility etcetera matter करती है। चौथा फैक्टर है लैक ऑफ बेसिक knowledge. इसमें गुणा करना सीखना है तो हमें कम से कम जोड़ना या फिर घटाना आना चाहिए। सीखने के लिए कौन से मेथड ज़्यादा सही होंगे या कौन से मेथड कम सही है। Audio से सीखना सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा या फिर video से सीखना सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा अच्छा रहेगा। लेकिन इन चारों को छोड़कर सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण फैक्टर है वह है Psychological फैक्टर। Psychological फैक्टर में सबसे पहला है कि सीखने की एक उम्र होती है और उस उम्र के बाद सीखना कम हो जाता है। लोगों ने यह धारणा बना ली है, लेकिन मेरा मानना है कि हम ही अपने आप पर एक जंजीर बाँध रखी है। यह सोच कि सीखने की उम्र होती है और यह दुनिया में अब इतनी फैल चुकी है कि दुनिया में अधिकतर लोगों ने अब यह मान लिया है कि अब हम नहीं सीख पाएँगे और उसके बाद वो मेहनत कम करने लग जाते हैं, तो ऑटोमेटिकली उस उम्र के बाद सीखना कम हो जाता है और उसके बाद यह कहावत भी सिद्ध होती चली जाती है। लेकिन दुनिया में ऐसे बहुत से उदाहरण हैं जिन्होंने 30 वर्ष या 40 वर्ष की उम्र के बाद भी आयाम पाए हैं। Psychological फैक्टर में एक ओवरनाइट success की मिथ्या है कि कुछ लोग सोचते हैं कि success एक रात में ही मिल जाती है। हमें यह सोच त्यागनी होगी कि कोई भी success एक रात में मिल जाती है। इसलिए कहा जाता है कि ओवरनाइट success की रात बहुत सालों की कड़ी मेहनत से बनी होती है। अंततः इसके लिए भले ही आप धोनी, सचिन, रोनाल्डो, बिल गेट्स व स्टीव जॉब को भी इस पैमाने पर रख लो। ऐसी ही Psychological फैक्टर में सोच है कि चीज़ में बुरा लगना या बुरा होना या बुरा दिखने का डर। अगर हमें कोई चीज़ सीख रहे हैं तो ऑफ कोर्स उस चीज़ में हम बुरे होंगे। हर कोई एक्सपर्ट किसी समय में बिगनर रहा होगा। जैसे कि उसेन बोल्ट ने जब चलना सीखा होगा तो वो भी गिरा होगा। इसलिए अगर हम कुछ चीज़ें सीख रहे हैं तो हमें उसमें अच्छा करने से पहले सबसे बुरा परफॉर्म करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर हम सबसे बुरा परफॉर्म करने की कोशिश करेंगे तो हमारी कई कोशिशें बेटर भी होगी। इसलिए अगर आप कोई भी चीज़ सीखना चाहते हैं तो सबसे पहला एम रखें कि सबसे बुरा परफॉर्म करने का, और याद रखें अच्छा परफॉर्म करने में टाइम लगेगा, पर वो पल भी आएगा। तो इसी के साथ हमारे आज का यह लेसन यहीं समाप्त होता है और नेक्स्ट लेसन के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए मैं आज्ञा चाहती हूँ।